Hey guys, welcome back to my channel. तो यार आज की इस वीडियो में हम आपको एक प्रोग्राम बताएंगे जो आपके लिस्ट के प्रैक्टिस में आपकी हेल्प करेगा। ठीक है, तो गाइज मैं याद दिलाता हूँ, ये हमारे python course का 80 tutorial है, 8080। ठीक है, तो प्रीवियस वीडियोस देखनी है तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन में playlist का, playlist की लिंक दे दूंगा, तो जाकर देख सकते हो। और मेरी वीडियोस का अपडेट चाहिए तो SUBSCRIBE कर लेना ध्यान से और बेल आइकन दबा देना, तो नोटिफिकेशन आ जाया करेगी मेरी वीडियो अपलोड होते ही। तो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो प्रैक्टिस प्रोग्राम 1 इन लिस्ट। ठीक है, तो यहाँ आप एक एग्जांपल लीजिए, इसमें हम क्या बनाने वाले हैं। ये एक लिस्ट है जो गिवन है और इसे इस तरह मतलब कन्वर्ट करके देंगे। अगर आपको आता है तो कमेंट करके बताइए यस कि आपको आता था, ठीक है, वरना तो मैं बता ही रहा हूँ। ठीक, तो इसमें क्या लॉजिक है आप यहाँ देखिए, आपको यहाँ पर एक लिस्ट है, ठीक, और एक नई लिस्ट के अंदर उसे अपेंड करेंगे। बट जब उसे अपेंड करेंगे तो उस जिस आइटम को हम अपेंड कर रहे होंगे उसके जो एलिमेंट के अंदर जो आप समझ रहे हो एबीसी, उसे रिवर्स कर देंगे। थोड़ा बहुत समझ आएगा, समझाता हूँ, देखो बहुत सिंपल है। इसे हम फंक्शन की मदद से करेंगे और इजी हो जाएगा। यहाँ पर एक फंक्शन डिफाइन करते हैं, डीईएफ फंक्शन। यहाँ मैं इस फंक्शन को नाम भी फंक्शन ही देता हूँ, आप चाहो तो कुछ भी नाम दे सकते हो। मैं इसे नाम भी फंक्शन ही दे दिया मैंने एज it, as it is. ठीक है, तो यहाँ एक लिस्ट पास कर दी, लिस्ट 1। ठीक है, और एक और लिस्ट बनाएंगे यहाँ पर, लिस्ट 2, और उसे हम रखेंगे एम्प्टी। तो एम्प्टी लिस्ट के अंदर क्या करेंगे, जब हम कोई भी अपडेशन इसमें करेंगे तो हम उस लिस्ट 2 के अंदर अपडेट करते जाएंगे और लास्ट में उसी लिस्ट 2 की वैल्यू को हम प्रिंट कराएंगे। देखो कैसे, यहाँ पर सबसे पहले अब लिस्ट 1 की सारी वैल्यूज को एक्सेस करना है, तो फॉर आई इन लिस्ट 1, इतना करने के बाद अगर मैं क्या करूं, list 2 dot append list 1, ठीक है, तो इतना करने के बाद अगर मैं रिटर्न करूं लिस्ट 2, तो इससे क्या होगा गाइस, जो मेरी लिस्ट 1 थी वो as it is list 2 के अंदर आ जाएगी, कोई चेंजेस नहीं होंगे। बट मैं बताऊंगा अभी चेंजेस कैसे होंगे। अगर मैं यहाँ पर एक लिस्ट बनाऊं लिस्ट 1, मैं आपको बता दूं हम फंक्शन से बाहर आ चुके हैं। अब, अब एक लिस्ट 1 मैंने बनाया, तो उस लिस्ट 1 के अंदर मेरा क्या डेटा होगा, यहाँ से इसे कॉपी कर लेते हैं डेटा को।
कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दिया। तो जैसे ही डेटा हम पेस्ट करेंगे आप अपने फंक्शन को कॉल कर लेंगे। सिंपल, हमें कुछ नहीं करना। फंक्शन, और इस फंक्शन के अंदर अपनी लिस्ट वन को पास कर दिया और ये जो भी कुछ रिटर्न करेगा उसे हम यहाँ सिंपली करा देंगे प्रिंट। करा दिया प्रिंट। अगर मैं इसे अभी रन करूँ तो आपको वो आंसर नहीं मिलेगा जो आपको चाहिए। दिखाता हूँ, हमने इसे रन किया तो आपको वो आंसर नहीं मिलेगा जो आपको चाहिए। आपको एज इट इज ये कि तीन बार आ रहा है, देखेंगे अभी क्या दिक्कत है। ठीक है, तो शायद मैंने लिस्ट वन ही अपेंड कर दिया, हमें आई अपेंड करना था। मैं बिना देखे बता रहा हूँ, शायद वही है। एक सेकेंड, हम्म, वही दिक्कत है ना। तो यहाँ पर आपको लिस्ट टू ही मिलेगी। लिस्ट टू, टू जो है वो लिस्ट ए है, मतलब लिस्ट टू है वो लिस्ट जो वन थी उनमें कोई डिफरेंस नहीं है। आप डिफरेंस बनाएंगे, देखो क्या यहाँ पर आप देखिए, ये जो हम अपेंड कर रहे हैं आई, ये हमारे आई की वैल्यू है। फर्स्ट टाइम पे आई की वैल्यू ये है, सेकंड टाइम पे आई की वैल्यू ये है, थर्ड टाइम पे आई की वैल्यू ये है। अब हम क्या ट्रिक यूज करेंगे, आई की जो वैल्यू हम अपेंड करेंगे उसे रिवर्स कर देंगे। रिवर्स करना मैंने आपको बताया था कॉलन कॉलन माइनस वन से। तो जो आई की वैल्यू है ये एक स्ट्रिंग है और इस स्ट्रिंग को आप रिवर्स कर देंगे इस तरह। ये हो गया रिवर्स। अगर अब इसे रन करें सिंपल सा डिफरेंस करने के बाद में, तो आप देखोगे यहाँ हमारा पूरे चेंजेस आ चुके हैं। जो आउटपुट हमें चाहिए वो आउटपुट यहाँ मिल गया। तो गाइज कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसी लगी, और कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर देना, मैं रिप्लाई दे दूंगा तुरंत।
आई होप गाइज कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ से उसे लाइक कर दो। मेरे चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो उसे प्लीज़ से SUBSCRIBE कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। And thanks for watching guys.